हेलो दोस्तों, Janvi Butic में आप सभी का स्वागत है। कैसे हो आप सब लोग? आशा करती हूँ कि आप सब बढ़िया हो। तो आज मैं फिर से एक क्राफ्ट बनाने जा रही हूँ, तो उसका video मैं डाल रही हूँ, आप सभी पूरा देखिएगा। और ये स्कूल का क्राफ्ट है बच्चों का, तो मैंने सोचा बना तो रही हूँ तो इसका video बना लूँ। आप लोगों को अगर बनाना हुआ तो आप लोगों की भी हेल्प हो जाएगी, इसलिए मैं ये video बना रही हूँ। तो स्कूल वालों से हमें यही बस प्रॉब्लम है कि अगर जैसे बना आप एक्टिविटी बच्चों से करवाते हैं, ये अच्छी बात है, लेकिन ऐसा कुछ बच्चों से बनवाइए जो बच्चे बना सकें। हम लोगों को ही दिक्कत होती है, मम्मी पापा ही उसमें सब करते हैं, क्योंकि बच्चे इतना मुश्किल थोड़ी ना बना पाएंगे। तो इससे बच्चे लोग video पूरा देखिएगा और लाइक कीजिएगा। चैनल पर पहली बार हैं तो सब्सक्राइब कीजिएगा। तो चलिए video शुरू कर रहे हैं। तो देखिए इस तरह से हमें कार्डबोर्ड ले लेना है और उसमें सर्कल कट कर लेना है। इस तरह से वो अपनी इच्छा अनुसार आप बड़ा छोटा कर सकते हैं। और उसमें इस तरह से हमें ऊन को लपेट लेना है। ऊन भी आप अपने कलर जैसा पसंद है वैसा ले सकते हैं। तो देखिए इस तरह से हमें गोले को, पूरे गुल्ले को इस तरह से कर लेना है, लपेट लीजिए और इसको इस तरह से घुमाते हुए और इस पे पूरे पे हमें इसमें लपेट लेना है। बिल्कुल ये देखिए पास पास होना चाहिए, ये हमारा कार्डबोर्ड जो है वो दिखे ना। तो आप अगर अकेले नहीं कर सकते तो किसी की हेल्प भी ले सकते हैं। ये देखने में लग रहा है इसमें बहुत टाइम लगा था बनाने में पूरा। तो देखिए इसी में सबसे ज़्यादा टाइम लगा। अब इसके बाद देखिए यहाँ पे इस तरह से हमें उनको लेना है और निकाल लेना है। ये मैंने चार चार अंगुल पे ये किया है, ये इस तरह से निकाल लेना है। तो आप देखिए एक बार और आप देख लीजिए, ना समझ में आ रहा हो तो इस तरह से हमें इसमें निकाल लेना है। तो देखिए चार चार अंगुल पे ही हमें, या आप अगर किसी से नाप और लेना चाहते हैं तो उससे भी ले सकते हैं। इस तरह से हमें करना है। और ये आगे का तो बहुत इजी है। देखिए इस तरह से हमें इसमें डालना है और ऊन निकाल लेनी है। तो पूरे पे इसी तरह से हम नापते जाएंगे और इसमें पूरे पे हमें कर लेना है। तो देखिए इस तरह से मैं कर रही हूँ फिर से चार अंगुल पे। तो देखिए इसी तरह से मैं पूरे में ये बना लूँगी। देखिए फिर से मैंने चार अंगुल पे लिया और इस तरह से पीछे की तरफ डाल के अब यहाँ पे देखिए ये हम पूरा ले लेंगे। देखिए यहाँ पे बीच में थोड़ा सा, अब देखिए यहाँ पे जो है इसमें डाल दिया, इसके पड़ोस वाले में हमें इस तरह से डाल लेना है। अब देखिए इसको छोड़ा, अब इसके आगे वाले में डाल लेना है हमें। इसमें इस तरह से डाला और खींच लिया। तो देखिए इसी तरह से हमें बहुत आसानी से करिएगा कि कार्डबोर्ड खींचे ना। तो देखिए इसी तरह से हमें डालते चले जाना है, डालते चले जाना है। तो ये डिज़ाइन सा बनने लगेगा।
तो अब देखिए इस तरह से हमें इसको दबा लेना है ताकि ये आसानी से इसमें जा सके। तो देखिए इस तरह से देखिए आप किस तरह से ये डिज़ाइन बन रहा है। तो देखिए इस तरह से हमें डालते जाना है इसमें और ऊन को ज़्यादा खींचना नहीं है। अगर ज़्यादा हम खींचेंगे ऊन को तो ये हमारा जो है सिकुड़ जाएगा, सिमट जाएगा और खींचने से आखिर कार्डबोर्ड है तो वो भी टूटने लगेगा। तो ज़्यादा खींचना नहीं है। फिर भी ये बहुत नरम सा हो गया है, बिल्कुल लूज़ हो गया है, होने लगा है थोड़ा थोड़ा सा। तो देखिए इस तरह से हमें देखिए आप डिज़ाइन बनने लगा है। इसी तरह से बिल्कुल बनाते जाएंगे और इसमें जो ये जगह है, ये स्पेस जो है बिल्कुल नहीं बचेगा। तो इस तरह से हमें देखिए अंदर फ्लावर की तरह बन गया और ये बड़ा प्यारा लग रहा है। लग रहा था ये मुश्किल है बहुत कि कैसे बनेगा, ये बहुत ईजी है। इस तरह से हमें बना लेना है और उसके बाद हमें ये पर जो मार्केट में हमें मिल जाते हैं तो ये पर मंगा लेने हैं, पंख चिड़ियों वाले, तो ये रेडीमेड मिल जाते हैं। तो देखिए इस तरह से चार पांच मैंने पांच रख लिए हैं, तो हर एक कलर का रख लिया एक एक। तो इस तरह से ऊन से हमें अच्छे से कस के बांध देना है इसको। इसको ऊन से, उसी कलर की ऊन से हमें इसको लपेट देना है और इसमें गांठ लगा देनी है। देखिए गांठ को अच्छे से पक्के से लगा लीजिए ताकि ये खुले ना। तो देखिए ये इस तरह से हमें इसको बना लेना है। इसी तरह से हमें सात बना लेने हैं। तो देखिए इस तरह से मैंने छः सात बना सात बना के रखे हैं। और देखिए इस तरह से हमें ऊन ले लेनी है और ऊन को सुई में डाल लीजिए। सुई हमारी बहुत छोटी सी थी, छोटी वाली का ही काम रहता है ज़्यादा, तो छोटी वाली ही सुई थी। तो देखिए उसमें मैंने धागा सॉरी ऊन डाल लिया है। अब देखिए यहाँ नीचे से हमें ऊपर की तरफ इसमें सुई से निकाल लेना है इसको। तो देखिए इस तरह से मैंने इसमें निकाल लिया है। अब हमें मोती ले लेने हैं। आप अपने, अगर आपको जैसे भी आपको पसंद है वैसे आप ले सकते हैं। तो देखिए ये मैंने इस तरह से ले लिए हैं। तो देखिए इस तरह से इसमें सारे हमें पिरो लेने हैं। और आप सभी देखिए इस तरह से हमें इसमें पिरो लेने हैं सारे, सारे नहीं सॉरी चार, आप चार ही मैं डाल रही हूँ। आपको जिस जैसा पसंद हो आप वैसा बनाइएगा, कभी तो डाल लीजिएगा जैसे आपको पसंद हो। और यहाँ पे मैं एक गांठ लगा लगा देती हूँ ताकि ये अपनी जगह पे सेट रहें। और इसके बाद अब एक छोटा मोती और फिर बड़ा, फिर फिर से छोटा, तो तीन मोती मैं डालूँगी।
तो ये देखिए, ये बहुत अच्छा लगेगा। और इसी तरह से तीन मैं और डालूँगी। तो देखिए, इस तरह से तीन और डाल लिए। तो देखिए, ये ये हमारी जो ये लड़ी है, ये बनके रेडी हो गई है। अब इसी तरह से देखिए, अब पीछे की तरफ हमें गांठ रखनी है, आगे की तरफ हमें गांठ नहीं रखनी, हमें पीछे की तरफ गांठ रखनी है और इस तरह से गांठ लगा देनी है। तो देखिए, आप सभी हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा और कमेंट ज़रूर कीजिएगा। तो देखिए, और देखिए, ये देखिए, मैंने छः सात बना के रखे थे। इसी तरह से हमें वो सारे भी बना लेने हैं। तो मैंने वो सारे बना लिए हैं। देखिए, चार मैंने लगा लिए हैं, तो चार इस तरह से लग रहा है बनने के बाद। तो देखिए, और तीनों को मैंने लगा के रेडी कर लिया है। तो देखिए, ये कैसा लग रहा है, आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और मिलती हूँ आपसे नए video में, तब तक के लिए टाटा, बाय बाय।